अल्ट रहीम, असलाम अलेकम स्टूदेंस, मुईदा अपखेजिये से होंगे, आज हमने लास्ट शिक्स का स्केनिंग डवाइसेज कुछ टॉपिक्स रह गहे थे, ठीक है, हमने कार्ड डिटर पड़ा था, स्केनर पड़ा था, अप्टिकल स्केनर पड़ा था, हमने कुछ ट पर उनको स्क्रोल किया जाता है में इसकी उपर उनको एक बार मूव करवाया जाता है यानि इन डेफिनिशन आप देख सकते हैं इन फॉर्म आप इमेजेश मैं देर रॉन अक्रॉस देटा इन डेटा जो होता है फर इसके पेज के उपर है उस पेज को आप अगर किसी भी स्क के सामने रखेंगे उसके उपर मूव करवाएंगे उसके सामने दिखाएंगे तो आपका जो डेटा है उससे वह मूव करके डिजिटल फॉर्म में वह आपका कनवर्ट हो जाएगा कुछ एक्जामपल रह गए थी वह थी क्विक रिस्वांस, कोड रीडर, बार कोड रीडर और फिंगर पेंड रीडर, हम इनको थोड़ा स्टेडी देख लेते हैं कैसे होती हैं चीजें क्या क्या होती हैं, फरस्ट अफ आल है बार कोड रीडर, बार कोड क्या होता है हमें बार कोड रीडर पढ़ने से पहले हमें पता होना चाहिए बार कोड है क्या, सीरीज अप ब बता रहोता है कि इसकी इसके अंदर इसकी अगर हम बार कोड को study कर सके, read कर सके तो ठीक है, अगर हम यह नहीं पाता हो, हम यह जो अपका number पढ़ा है, इसके साथ perfect उसकी जो product की name है, identification है, हम वो find कर सकते हैं, यह actually इसका काम क्या होता है, it enables central computer to identify an item with the help of barcode number, बार कोड नमबर, the product's name, description and latest price are stored on the computer, जो आपकी product है, इसकी name, इसकी description, यह कहां से बनी है, कहां से आई है, इसके अंदर क्या-क्या मौझूद है, ठीक है, latest price इसकी क्या है, तो सारा का सारा, उस computer के अंदर store है, जहां से यह चीज आई है, जब उनका server था, ठीक है, वहां पर यह चीज चीज store है, जब आप barcode को scan करने के लिए, कोई device यूज़ करते हो, तो हम उसको barcode reader कहते हैं, इसी barcode को scan करोगे, तो आपको यही आपके information, जो आपके सामने नदर पर जिसका नाम, जिसमें से product's name है, description है, latest spice है, तो यह सारा का सारा आपके सामने आएगा, यह, actually, हम, it is edify the product, its country, region, and manufacturer, जो हम कह रहे हैं कि manufacturer का पता चल जाएगा, कहां से बनी है, किस country की है, यह क्या है, इस product के अंदर, ठीक है, check digit is prepared to make sure the reading of barcode is correct, हम, यह check number में कह रहा था, कि नीचे होता है, हम, type करके, www.website के उपर, हम find कर सकते हैं, कि यह, जो आपकी product है, actually, इसके अंदर वाकी जो barcodes है, हमें reading मिली थी, वो correct है, या उसमें कोई false है, कोई problems है, P.O.S. terminal, actually, इसका working बहुत हाई होता है, हम, आप देखा होगा, product shop लेते हो, किसी भी shop से, तो उसे इंचे barcodes लगे होता है, कभी आप judge करें, तो barcodes लगे होते हो, और barcodes को, कोई भी mall है, या कोई भी shop है, अगर उसको, P.O.S. terminal के साथ, उस shop को चलाना शुरू कर दें, या उस price, मतलब जितनी भी आपने products ली है, उनकी prices को barcode से check करवाता है, barcode उसको निकालता है, उसका answer जो है, ठीक है, आप answer निकाल कर, ठीक है, total आपको receipt बना देता है, कि आपका total यह हो गया, आपने फलाँ चीज ली है, आपने इतनी चीज़े नहीं है, आप फर्ज करें, आप आपने कोई product ली है, खाने की, ठीक है, आपने कोई chocolate ली है, आपने कोई snacks ली है, जितना भी आपने कोई product ली है, तो वो actually उसको store करवाता है, अपने system के अंदर, store कैसे करवाता है, point sale terminal होता है, is an electronic device used to process the card payment at retail location, retail locations के पर आप देख रहे हो, card processor पढ़े होता है, अब फर्ज कर आपने 50 रुपी की कोई चीज ली है, आपने 50 रुपी उसको pay करने है, अगर आपके पास cash नहीं है, तो आप card, आपके ATM card आपके पास मुझूद है, तो आप POS terminal से उस card को scan करवा कर, जो भी आपके receipt बनती है, देख रहे हैं, आपके सामने receipt उसने बना ली, I think, उस receipt को आपन अगर submit करवाना है, 50 रुपी आपने उसको देने तो आप card से दे सकते हो, आपका card उसी barcodes को देखकर, उसी data को देखकर, जो जितनी भी आपकी price बनती है, वो उसको deduct कर लेगा, आपके data से निकाल लेगा, आपका count क्या है, 50 रुपी लेस हो जाएगा, आपके 50 रुपी लेस से निकल जाएगे, तो सारा का सारा जी प्रॉसस हो रहता है, पीस टर्मिल पर हो रहता है, बार कोड रीडर is connected to each POS terminal, as reader is run across the barcode, the details are sent to the central computer, जब reader, जब आपका बार कोड की data आपके scan करता है, तो आपके computer के अंदर वो data store हो जाता है, तो computer है, फिर क्या करता है, matches the barcode with the product and price information and send it to POS terminal, तो फिर वापस कहा है, POS terminal के साफ़ information चली जाती है, जो detail होती है, उस screen के पर नदर आ जाती है, POS के, ठीक है, printed on receipt, एक receipt निकल आती है, and recorded in the central computer, जो central computer के पर record हो जाती है, यानि एक बहुत अच्छा system है, अगर आप इसको malls के अंदर या shop के अंदर यूज करते हो, तो या आपकी products बेचने में आपके जो technology का system है, उसको improve करने में आपकी मदद करेगा, उसके बाद है quick response code reader, quick response code reader थोड़ा सा barcode reader से एक नई technology आई है, ये उससे ज़्यादा जल्दी काम करने वाला है, और ज़्यादा data store करने के लिए इस्तमाल होता है, उसमें थोड़ा से data store ह product का name, product, barcode reader के अंदर product का name, कहां से बनी है, ठीक है, उसके अंदर क्या क्या मौजूद है, ठीक है, इसकी price क्या है, लेकिन QR code में ज्यादा data store होता है, आपकी barcode से, the QR code consists of black dots and placed, placed within square box, black dots आप देख रहे हैं, boxes बने हुएं चोटे-चोटे, तो एक box, एक square box के अंदर सारा हमने हैं बना हुआ, तो QR code को scan करने के लिए को scanner device होगी, जिसको हम QR code device कह रहे हैं, reader कह रहे है, this can be read by smart phones that have the quick QR code application installed, कुछ QR code reader में ज्यादा तर मौजूद हैं, अंदर application installed होते हैं, जिससे आप देख रहे हैं, phone के अंदर application थी, installed थी, आपने, generally आपने zap पे use की होगा, कोई भी, आपको कोई smart phone ले हैं, तो इसके इंदर zap पे मुझूद होता है, तो आप जब connect कर रहे हैं, तो आपको scan करना पड़ता है, आपको QR code, actually वो data मांग रहा होता है, system का दूसरे का दूसरे के से, ठीक है, और connection complete हो जाता है, fingerprint reader होता है, आपके schools में, आपके offices में use होता है, इसका का क्या होता है, या आपका central computer के साथ, या आपका office का, या स्कूल का, जो system में, उसके साथ, ये connected होता है, आप actually first time, कोई भी जो लोग है, उस department में, या फिर स्कूल में students है, वो first time, उस अपने fingerprints को वहां पर store करवाते हैं, और फिर next, further जब भी उसके उपर finger लगाया जाते है, तो तो daily basis की उपर आपको, यह नहीं को, रिजिस्टर लेकर जाना पड़ेगा, बस teacher आएंगे, या फिर student आएगा, वहां पर finger रखेगा, और वो detect हो जाएगी, कि जी, यह student इस ताइम इस ताइम स्कूल पांचा था, और वापसी पर भी आगर finger लगाएंगे, तो वो पता चल ज आपना चाहिए data already computer के उपर first time, यानि हमें store करना पड़ेगा, then हम further इसको use कर सकते हैं, आपने मुबाइल में भी आजकर देखा हो, क्यों कि fingerprint reader होते हैं, तो आपकी security को highlight करने के लिए, आपकी security को hi-fi करने के लिए, आप finger use करते हो, आपका mobile open हो जाता है, आप finger लगाते हो, आ आजकल हमारे कह सकते हैं कि technology मुबाइल में भी आ चुकी है, जो further कहीं पर normal किसी भी school में हाजरी या फिर किसी भी school या department में presence के लिए use होते थे, आज हमने scanning devices के remaining topics, QR code, barcodes and fingerprint reader के बारे में पड़ा, इस questions हैं आपके लिए, इनको आपने देखने हैं, इनको आपने search out करना हो, उनके questions, इन questions के answer आपने notebook's के उपर write करने हैं, नेस चल्चा तक के लिए, लाफ लाफ इस टेक्यार,